मत्यपतेश के मुक्यमंते शिवराज सिय चोवान ने राहूल गांदी पर निशाना साथते हुए कहा है कि राहूल जी में दिक्कत यही है कि वह बहुत वर्षो बाद सोचते हैं जब 1995 में इंद्रा गांदी ने इमर्जेंसी लगवाई थी तब हम बच्चे थे हम भी जेल गए थे आज जब राहूल गांदी बोल रहे हैं तो हम 61 साल के हो गए हैं राहूल गांदी की सोच बहुत पीछे चलती है हाला कि देर आए दुरस्ता आए उनकी ट्यूब लाइट थ तोड़ी देर से जलती है दिक्कत यही है राहूल जी में कि वह बहुत वर्सों बात सोचते हैं है हम 1975 में इमर्जेंसी लगी थी हम भी जैल गए थे हम बच्चे थे जब हम जैल गए थे और आज जब राहूल गांधी बोल रहे हैं तो हम 61 साल के हो गए अब इतने पीछे उनका सोच चलता है तब की बात उन्हें लग रही कि अब गलती थी हाला कि देर आए दुरस्त आयद लेकिन अब वो यह भी सोच लें कि वो जो आज कह रहे हैं वो उनको कई वर्सों के बाद लगे गा क कि वह गलती कर रहे थे और तब फिर उनको गलती की माफी मागनी पड़ेगी चाहें कि हैंर है वो सरकार के बारे में कह रहे हों। प्रधान मंत्री जी के बारे में जिस धंकी बेहुदी टिपडियां वो कर देते हैं एक दिन उनको पता नहीं कब त्यूबलाइट जलती है कब उनको पता चलता कि गलत था लेकिन फिर उनको गलती लगेगी खबरों में बने रहने के लिए ग्रामिन आरट टीवी को सब्सक्राइब कीजिये और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें